Hello everyone, I welcome you all to my YouTube channel law by Vansh Batra. So आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे section 96 से लेकर section 106 तक, जो कि डील करते हैं right of private defence से। जो ये सेक्शंस हैं section 96 से लेकर 106, ये जो टॉपिक भी है ये one of the most important topic है IPC में, एंड इन जनरल भी आपको पता होना चाहिए right of private defence क्या होता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हम डेली लाइफ में देख सकते हैं, तो इसकी जो है नॉलेज होनी काफ़ी ज़रूरी है। तो हम डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में section 96 से लेकर 106 तक। एंड ये जो सभी सेक्शंस हैं जुडिशियल सर्विस एग्जामिनेशन के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, एंड इसमें मेंस के लिए भी लिखने के लिए पूछते हैं। जो section 99 है, section 100 है एंड section 103 है, इनसे जो है मेंस में भी काफ़ी बार क्वेश्चन आ जाता है। तो इसको हम शॉर्ट टाइम पीरियड में काफ़ी अच्छे से डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले इंट्रोडक्शन देखते हैं इसका। इंट्रोडक्शन से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ, एक general right of private defence का मतलब बता देता हूँ। मान लीजिए आप कहीं पर खड़े हैं, आप देखते हैं सामने से एक पर्सन लाठी लेकर आ रहा है, एक स्टिक लेकर आ रहा है, एंड वो आप पर अटैक करने की कोशिश कर रहा है। तो वहाँ पर आप क्या करेंगे जब आप सामने देखेंगे कि एक जो इंसान है, एक आदमी जो है आपको स्टिक से मारने आ रहे हैं, वहाँ पे आप उस सिचुएशन में क्या करेंगे? क्या आप वहाँ से भाग जाएंगे या फिर लोगों को वहाँ पे हेल्प के लिए बुलाएंगे? क्या करेंगे आप वहाँ पर? वहाँ पर आप फोर्स का यूज़ करेंगे। वहाँ पे उस जो पर्सन आपको डंडे से मारने आ रहा है उसको वहाँ पे रोकेंगे आप। आप जो है वहाँ पर अपना डिफेंस करेंगे। सामने जो स्टिक लेकर आ रहा है उस पर्सन को धक्का मारेंगे या फिर कुछ ऐसा करेंगे वो पीछे हट जाए। तो ये जो राइट है आपका सेल्फ डिफेंस का, यही जो है right of private defence है। एंड IPC में इसको रिकॉग्नाइज किया गया है एज ए राइट, इंडिविजुअल का राइट है right of private defence. तो इंट्रोडक्शन देखते हैं। देखिए क्या है, जो स्टेट होता है, स्टेट की ऑब्लिगेशन होती है, स्टेट की ड्यूटी होती है कि अपने जो सब्जेक्ट्स हैं, अपने जो उस स्टेट में लोग रहते हैं, उनकी वो जान बचाए, उनके हाथ पैर बचाए, उनकी प्रॉपर्टी को बचाए, ठीक है ना। स्टेट की ऑब्लिगेशन बनती है। पर जो स्टेट है, स्टेट और स्टेट की मशीनरी जो है वो हर जगह प्रेजेंट नहीं हो सकती, हर टाइम पे प्रेजेंट नहीं हो सकती। मतलब मान लीजिए जो आर्मी वाले हैं, हर पुलिस वाले हैं, वो हर जगह प्रेजेंट नहीं हो सकते हमको सेव करने के लिए। सो, अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है, डेंजर की सिचुएशन आती है जहाँ पर एक पर्सन को खतरा है, तो वो पर्सन क्या है, person is entitled to stay and overcome the threat. Person जो है वहाँ पर, वहाँ पर रुक कर उस डेंजर से खुद को बचा सकता है। एंड वो जो पर्सन है वो यूज़ कर सकता है फोर्स जितना वहाँ पर रिक्वायर है। वो जो पर्सन है उसको अगर खतरा दिख रहा है सामने से कि कोई इसको मारने आ रहा है, तो वो अपना फोर्स भी वो लगा सकता है उस अपने बचाव में। एंड यही जो है right of private defence है, जिसके जो प्रोविजन है section 96 से लेकर 106 में दिए गए हैं। तो फर्स्ट जो इसमें सेक्शन है section 96, जिसकी हेडिंग है things done in private defence. ये कहता है कि nothing is an offence which is done in the exercise of right of private defence. तो कोई भी चीज़ ऑफेंस नहीं है जो कि right of private defence की एक्सरसाइज में की गई है। मतलब कोई पर्सन डिफेंस का राइट यूज़ करते हुए कुछ भी वहाँ पर कर देता है तो वहाँ पर जो उस पर्सन ने उस right of private defence, private defence का राइट यूज़ करते हुए वहाँ पर जो किया है वो ऑफेंस नहीं माना जाएगा। जो भी पर्सन प्राइवेट डिफेंस में कोई भी काम कर देता है तो उसकी वहाँ पर कोई भी सज़ा नहीं होती है। ठीक है, 96 से यही बात कह रहे हैं, आगे है section 97, right of private defence of the body and of property. तो section 97 की जो हेडिंग है right of private defence of body and of property, इसी से समझ आ रहा है कि जो right of private defence है वो बॉडी का भी होता है एंड प्रॉपर्टी का भी होता है। There are two types of private defence, एक पहला तो बॉडी का, दूसरा है प्रॉपर्टी का। बॉडी एंड प्रॉपर्टी का कैसे इसको डिस्कस करते हैं। Every person has a right subject to the restriction contained in section 99 to defend. Her person के पास राइट है section 99 में जो रिस्ट्रिक्शन दिए गए हैं उनको छोड़कर हर पर्सन के पास राइट है टू डिफेंड, कि वो डिफेंड, कि वो बचाव कर सकता है। फर्स्ट हिज ऑन बॉडी, खुद की बॉडी का बचाव कर सकता है, and the body of other person against any offence affecting the human body. पहले तो क्या है कि वो खुद की बॉडी का बचाव कर सकता है, डिफेंड कर सकता है, एंड साथ ही साथ ये भी है प्राइवेट डिफेंस में कि वो दूसरे की बॉडी को भी डिफेंड कर सकता है ए, कोई किसी ऑफेंस से। मतलब कि मान लीजिए आप कहीं पर खड़े हैं, कोई सामने से स्टिक लेकर आ रहा है, आपको मार रहा है, आप खुद का बचाव, आप खुद को डिफेंड कर सकते हैं वहाँ पर। एंड साथ ही साथ मान लीजिए आपका दोस्त खड़ा है साथ में, कोई स्ट्रेंजर खड़ा है मान लीजिए साथ में, उसको दो लोग आप आके उसको मारना लग जाते हैं, तो उस पर्सन को भी आप डिफेंड कर सकते हैं, उसकी बॉडी को भी आप बचा सकते हैं, वो भी right of private defence में आएगा। आप वहाँ पे उसको बचाने के लिए वो जो दो लोग उसको मारने आए थे उनको पीछे हटा सकते हैं, फोर्स लगा सकते हैं। तो दूसरे पर्सन को बचाना भी right of private defence के अंदर ही आता है। ठीक है, फर्स्ट तो हो गया बॉडी से related. Second, the property whether movable और इमूवेबल ऑफ हिमसेल्फ और एनी अदर पर्सन। तो पहला तो बॉडी को डिफेंड कर सकते हैं खुद की और दूसरे की, और दूसरा प्रॉपर्टी को भी डिफेंड कर सकते हैं, चाहे वो चल संपत्ति हो या फिर अचल संपत्ति हो। एंड वो जो प्रॉपर्टी है वो हमारी भी हो सकती है एंड किसी और पर्सन की भी हो सकती है। Against any act which is an offence falling under the definition of theft, robbery, mischief और क्रिमिनल पास, और which is an attempt to commit this these act. तो ये जो सेकंड पॉइंट कह रहा है कि हम अपनी मूवेबल प्रॉपर्टी और इमूवेबल प्रॉपर्टी को डिफेंड कर सकते हैं, बचाव कर सकते हैं, दूसरे की भी मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी को बचा का बचाव कर सकते हैं। किसके अगेंस्ट में? कि हमारी या फिर किसी और पर्सन की प्रॉपर्टी को अगर कोई चोरी कर रहा है, कोई रोबरी कर रहा है, कोई मिसचीफ कर रहा है या फिर कोई क्रिमिनल ट्रेसपास कर रहा है, तो हम वहाँ पे डिफेंड कर सकते हैं। एक एग्जांपल देता हूँ, आपके घर में मान लीजिए चोर आ गया, ठीक है, आपके जो प्रॉपर्टी को वो चोरी कर रहा है, मान लीजिए कोई भी बाइक लेके उठा के जा रहा है, तो वहाँ पर आप डिफेंड कर सकते हैं, आपके पास right of private defence है। एंड यही right of private defence आपका, अगर मान लीजिए आपका पड़ोसी पड़ोसी के घर चोर आ गया एंड वो उसकी बाइक लेके जा रहा है या फिर उस आपके पड़ोसी के घर के कागज़ लेके भाग रहा है, तो वहाँ पे भी आपके पास right of private defence है कि दूसरे की प्रॉपर्टी को भी आप डिफेंड कर सकते हैं। प्रॉपर्टी से रिलेटेड ये चारों ऑफेंस बताए गए हैं, इनके अगेंस्ट आपके पास right of private defence है। इसमें जो हम एक केस डिस्कस करते हैं, केस का नाम है Nabia Bai versus state of Madhya Pradesh. इसमें क्या होता है, अक्यूज जो है, जो आरोपी है, वो अपनी मदर और अपने सिस्टर के साथ वीड वीडिंग कर रहा होता है क्रॉप की। वीडिंग मतलब कि जो ज़रूरत के जो प्लांट नहीं होते वो निकाल रहा होता है अपने खेत में से। तो वहाँ पर क्या होता है, जो डिसीज़ है, जो इस केस में जिसकी डेथ हो चुकी है, वो फील्ड में आता है, फील्ड में आके उन तीनों पे अटैक कर देता है, अक्यूज पे, उसकी मदर पे एंड उसकी सिस्टर पे। किससे अटैक कर देता है? नाइफ से अटैक कर देता है। तो जो एक्यूज के साथ जो सामने जिसने चाकू मारा उसकी झड़प हो जाती है एंड अक्यूज जो है वहाँ से उस पर्सन से चाकू ले लेता है एंड सामने जो डिसीज़ जो आया था जिसने अटैक किया था उसको चोट पहुँचा देता है, उसको चाकू मार देता है वो उल्टा। तो सुप्रीम कोर्ट तक केस जाता है एंड सुप्रीम कोर्ट कहता है कि जो अक्यूज़ है उसकी कोई इंटेंशन नहीं थी कि सामने वो डिसीज़ को मारे, बट वो right of private defence वहाँ पर अपना यूज़ कर रही थी, वो अपने बचाव में वो काम कर रही थी एंड वहाँ पर अक्यूज़ को एक्विट कर दिया जाता है, अक्यूज़ की कोई सज़ा नहीं होती। अब आते हैं section 98 पर। section 98 की हेडिंग है right of private defence against the act of a person of unsound mind etcetera. Section 98 क्या कहता है? section 98 उन एक्ट्स के बारे में बात कर रहा है जो एक्ट्स किए गए हैं अनसाउंड माइंड के पर्सन के द्वारा या फिर इंटॉक्सिकेशन में रहकर एक्ट्स किए गए हैं। तो ये section 98 कह रहा है कि उनके एक्ट्स के अगेंस्ट भी हमारे पास right of private defence होता है। ये इसकी डायरेक्ट लैंग्वेज कह रही है कि where an act which would be otherwise be certain offence is not that offence by reason of youth, the want of maturity of understanding, the unsoundness of mind और द इंटॉक्सिकेशन। तो ये सेक्शन कह रहा है कि जहाँ पर एक एक्ट वैसे तो वो ऑफेंस होता, पर वो ऑफेंस इसलिए नहीं है क्योंकि वो किया गया जा रहा है रीज़न ऑफ यूथ, मतलब माइनर के द्वारा, अनसाउंडनेस ऑफ माइंड के चलते किया जा रहा है, या फिर इंटॉक्सिकेशन नशे में किया जा रहा है, या फिर मिसकंसेप्शन के चलते किया जा रहा है। तो इनमें जो हमने पहले डिस्कस करा है सेक्शन 82, 83, 84, 85 में, ये जो माइनर है या फिर अनसाउंडनेस ऑफ माइंड है या फिर इंटॉक्सिकेशन के चलते कोई एक्ट किया जाता है तो वो ऑफेंस नहीं होता। तो कोई एक एक्ट है वो अगर ये लोग कर रहे हैं तब तो ऑफेंस नहीं है, पर वो वैसे ऑफेंस होता, पर ये कर रहे हैं तब वो ऑफेंस नहीं है। तो वहाँ पर क्या होगा, हर एक पर्सन को same right of private defence मिलेगा, इन सब लोगों के एक्ट के अगेंस्ट भी। इसका इलस्ट्रेशन देखते हैं। जेड जो है under the influence of madness वो पागल है, एंड जेड जो है अटेम्प्ट करता है ए को किल करने की। तो यहाँ पर Z is guilty of no offence, तो यहाँ जेड तो कोई ऑफेंस के लिए गिल्टी नहीं होगा because Z is of unsound mind. Z जो है पागल व्यक्ति है, उसको सेक्शन 84 के अंडर डिफेंस मिल जाएगा। पर यहाँ पर ए के पास same right of private defence है जैसे कि उसके पास होता अगर जेड जो है बिल्कुल ठीक होता, सेन होता। अब वो मैड ने मैड है जेड जो है, उसके चलते ऑफेंस नहीं है जो वो कर रहा है, पर right of private defence सामने वाले पर्सन के पास पूरा रहेगा उसके खिलाफ भी। बी इलस्ट्रेशन कह रहा है कि ए जो है एंटर करता है हाउस, ए जो है ऐसे घर में घुसता है जहाँ पे वो लीगली एंटर हो सकता है। जेड जो है, जेड को गलती से लग जाता है बाय मिसकंसेप्शन। ए जो है वो वो पर्सन है जो उस हाउस में नहीं घुस सकता, उस हाउस में उस ए की परमिशन नहीं है घुसने की, या फिर ए जो है किसी तरीके से तोड़ कर आया है उस घर में। सेक्शन 446 आप पढ़ेंगे, उसमें हाउस ब्रेकिंग बताया हुआ है। तो वो जेड जो है वो ए पर अटैक कर देता है, वो गुड फेथ में अटैक करता है। अब यहाँ पर जेड जो है, जेड को मिसकंसेप्शन हुआ यहाँ पर। अब यहाँ पर जेड ने जो अटैक करा ए पर, तो कोई ऑफेंस नहीं है जेड का, क्योंकि यहाँ पर जेड की भूल हुई है। पर यहाँ पर जो ए है, ए के पास same right of private defence है कि जेड के अगेंस्ट अगर जेड को कोई भूल ना हुई होती तब भी जो राइट होता ए के पास। अब जेड को भूल हो चुकी है, जेड जो एक्ट कर रहा है वो कोई ऑफेंस नहीं है, तब भी ए के पास same right of private defence होगा जब सेम चीज़ करते हुए जेड को भूल ना हुई होती। तो ये जो है सेक्शन 98 कह रहा है। तो ये पहले हमने देख लिया है कि जो लुनेटिक या फिर इंटॉक्सिकेटेड पर्सन या फिर माइनर जो है कोई एक्ट करता है तो वो ऑफेंसेस नहीं होते। जो right of private defence है हमारा, वो सिर्फ ऑफेंसेस के अगेंस्ट है। हमारा जो right of private defence है हमें मिलता है against the commission of offences. सामने कोई ऑफेंस कर रहा है, हमारा उस पर प्राइवेट डिफेंस होता है, हम उस पर प्राइवेट डिफेंस एक्सरसाइज कर सकते हैं। पर जो सेक्शन 98 है इंश्योर करता है कोई person right of private defence इसलिए लूज ना करे कि सामने वाला पर्सन कॉम्पिटेंट नहीं है ऑफेंस करने के। तो इस चक्कर में हम अपना प्राइवेट डिफेंस लूज ना करें अगर सामने वाले को कोई लीगल इनकम्पिटेंट है वो ऑफेंस करने के। सेक्शन 98 जो है इस चीज़ पर बेस्ड है। अब आते हैं सेक्शन 99 पर। सेक्शन 99 की हेडिंग है acts against which there is no right of private defence. Section 99 जो है एक्सेप्शन है right of private defence के रूल का। ये जो सेक्शन 99 है इसमें बताया गया कि कहाँ पे हमारे पास right of private defence नहीं होगा। इसको रीड करते हैं कि there is no right of private defence against an act which does not reasonably cause the apprehension of death done by public servant acting in good faith. तो आपके पास, किसी भी पर्सन के पास right of private defence नहीं होगा उस एक्ट के अगेंस्ट जहाँ पर जो एक्ट है वो किया गया है पब्लिक सर्वेंट के द्वारा और वो जो पब्लिक सर्वेंट है वो गुड फेथ में एक्ट कर रहा है, अपने ऑफिस के अंडर वो वर्क कर रहा है जो पब्लिक सर्वेंट है, तो हमारे पास किसी भी पर्सन के पास, आपके पास या फिर किसी भी पर्सन के पास राइट जो प्राइवेट डिफेंस का है वो नहीं होगा। कब नहीं होगा? उस एक्ट के अगेंस्ट जो कि पब्लिक सर्वेंट के द्वारा किया जाता है गुड फेथ में अपने ऑफिस के अंडर, एंड वो जो एक्ट है वो ये अप्रीहेंशन नहीं डाल रहा कि जो पब्लिक सर्वेंट है वो डेथ या फिर ग्रीवियस हर्ट कॉज करेगा, ये डर नहीं डाल रहा पब्लिक सर्वेंट का एक्ट कि उस एक्ट से डेथ या फिर ग्रीवियस हर्ट कॉज हो जाएगा। तो वहाँ पर किसी भी पर्सन के पास right of private defence available नहीं होगा। मतलब कि इसका एक एग्जांपल देता हूँ, अगर आप खड़े हैं, सामने एक पब्लिक सर्वेंट, मान लीजिए पुलिस वाला आपको आके अरेस्ट कर रहा है, उसने पुलिस की यूनिफॉर्म पहनी है, वो आपको आके आपके खिलाफ वारंट ऑफ अरेस्ट दिखा देता है कि अरेस्ट का वारंट है, चलो मेरे साथ। अब वहाँ पे आपके पास right of private defence नहीं होगा। आप ये नहीं है कि उसको धक्का मार दो कि मेरे पास तो right of private defence है, मैं क्यों चलूँ आपके साथ। वो जो है हमारे पास या फिर किसी भी पर्सन के पास right of private defence public servant के अगेंस्ट नहीं होता। पर अगर पब्लिक सर्वेंट का एक्ट जो है ऐसा है कि हमको लग रहा है कि हम तो इससे हम हमारी डेथ हो जाएगी या फिर हमको ग्रीवियस हर्ट हो जाएगा, सेक्शन 320 में जो डिफाइन किया गया है, तो ऐसा है तो हमारे पास प्राइवेट डिफेंस आ जाता है। दूसरा जो कह रहा है कि there is no right of private defence against, ये सिर्फ सेकेंड लाइन है इसकी, ये कह रही है कि हमारे पास प्राइवेट डिफेंस नहीं होगा अगर सामने वाला जो पर्सन है वो under the direction of public servant act कर रहा है। फर्स्ट जो पैराग्राफ था वो कह रहा था कि पब्लिक सर्वेंट खुद एक्ट कर रहा है। दूसरा जो पैराग्राफ कह रहा है कि अगर सामने जो पर्सन है वो पब्लिक सर्वेंट की डायरेक्शन पे आ, कोई एक्ट कर रहा है, तब भी हमारे पास right of private defence नहीं होगा। And under colour of his office, मतलब अपने ऑफिस में अपनी ड्यूटी में रहते हुए वो ऐसा कर रहा है, तो हमारे पास right of private defence नहीं होगा। मतलब पुलिस वाले ने किसी और पर्सन को कह दिया कि आपको अरेस्ट करना है, तो वहाँ पर आपके पास उस पर्सन के अगेंस्ट भी प्राइवेट डिफेंस का राइट नहीं होगा जब तक आपको ये नहीं लग रहा कि सामने वाला पर्सन मेरी डेथ कॉज ना कर दे या फिर ग्रीवियस हर्ट ना कॉज कर दे। थर्ड जो पैरा है वो कह रहा है there is no right of private defence in case in which there is time to recourse the protection of public authorities. आपके पास right of private defence नहीं होगा जब आपके पास रीजनेबल टाइम था, इतना टाइम था कि आप पब्लिक अथॉरिटीज़, आप पुलिस के पास जा सकते थे, आप किसी और अथॉरिटी के पास जा सकते थे, आपके पास पूरा टाइम था, पर आप नहीं गए, तो वहाँ पर आपके पास right of private defence नहीं होगा। एक एग्जांपल देता हूँ, आप कहीं पर खड़े हैं, आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है कि चार लोग जो है आपको पीटने आ रहे हैं, आपके दोस्त फ़ोन करके बता देते हैं, वो आपके दोस्त कहते हैं कि पंद्रह मिनट है उनको पहुँचने में जहाँ पे तू खड़ा है, मतलब जहाँ पे आप खड़े हैं उनसे पंद्रह मिनट लगेंगे उन चारों को आने में, आप तक पहुँचने में। आप क्या करते हैं, आप वहीं पे खड़े हो जाते हैं, कहते हैं कैसे आएगा कोई, मैं पिस्टल है मेरे पास तो आएगा तो मैं उसको मार दूंगा। तो जैसे ही उन चारों आते हैं, चार आके आप पे अटैक करते हैं, आप जो है पिस्टल वहाँ पे फायर कर देते हैं एंड सामने वाले पर्सन को चोट लग जाती है। तो यहाँ पर आपकी भी पनिशमेंट बनेगी, आपके पास प्राइवेट डिफेंस का राइट नहीं होगा, because आपके पास सफिशिएंट टाइम था, आपके पास इतना टाइम था दस पंद्रह मिनट थे कि आप जाके पुलिस को बता सकते थे सेम बात। आप पब्लिक अथॉरिटीज़ को अप्रोच कर सकते हैं, पर आप नहीं गए तो आपके पास right of private defence यहाँ पर नहीं होगा, आपकी पनिशमेंट बन जाएगी यहाँ पर। आगे है extent to which right may be exercise. Private defence जो है कहाँ तक हम एक्सटेंड कर सकते हैं, कहाँ तक हम right of private defence use कर सकते हैं। Right of private defence in no case exceed the inflicting of more harm than is necessary to inflict. तो right of private defence है वो किसी भी केस में जितना नेसेसरी है सामने वाले को हार्म पहुंचाना उतना ही आप हार्म पहुंचा सकते हैं, उससे ज़्यादा आप हार्म नहीं पहुंचा सकते किसी भी केस में। हम केस लॉज डिस्कस करेंगे, एक बार बेयर एक्ट लैंग्वेज देख लेते हैं। अब एक्सप्लेनेशन दी गई है, इसमें दो एक्सप्लेनेशन दी गई है सेक्शन 99 में। एक्सप्लेनेशन 1 कह रही है कि एक पर्सन के पास, एक person is not deprived of right of private defence, एक पर्सन के पास right of private defence रहेगा, वो उससे लूज नहीं होगा उस एक्ट के अगेंस्ट या फिर उस अटेम्प्ट के अगेंस्ट जो कि सामने पब्लिक सर्वेंट कर रहा है, अनलेस जब तक जो वो पर्सन है उसको ये रीज़न टू बिलीव नहीं है या फिर उसको पता नहीं है कि जो सामने जो पर्सन एक्ट कर रहा है वो पब्लिक सर्वेंट है। मतलब ये कह रहा है कि मान लीजिए आप कहीं पर खड़े हैं, मतलब जो ये एक्सप्लेनेशन 1 कह रहा है, मान लीजिए आप कहीं पर खड़े हैं, ठीक है, आपके सामने एक पर्सन आता है और आपको अरेस्ट करने की कोशिश करता है। अब जब तक आपको ये पता नहीं होगा या फिर आपके पास रीज़न टू बिलीव नहीं होगा, मानने की वजह नहीं होगी कि सामने वाला पर्सन पब्लिक सर्वेंट है, वो पुलिस ऑफिसर है, तब तक आपके पास right of private defence होगा, आप डिप्राइव नहीं होंगे अपने right of private defence से। यहाँ पे हम ये सिचुएशन ले सकते हैं कि मान लीजिए सामने वाले पर्सन ने अपनी यूनिफॉर्म ही नहीं पहनी, ठीक है, तो आपको वहाँ पे पता ही नहीं चलेगा कि सामने जो आ रहा है वो पब्लिक सर्वेंट है या फिर नहीं है। आपके पास नॉलेज ही नहीं है, आपके पास रीज़न टू बिलीव ही नहीं है, उसने तो वर्दी नहीं पहनी अपनी, तो आपको कैसे पता चलेगा? तो आपके पास वहाँ पे right of private defence होगा। सामने मान लीजिए वो सामने से कोई वो अपना वारंट दिखाए या फिर अपना आईडी कार्ड दिखाए, तब तो आपको आप तब तो आपके पास नॉलेज आ जाएगी वो पब्लिक सर्वेंट है। पर अगर आपको पता नहीं है या फिर रीज़न टू बिलीव नहीं है कि सामने पब्लिक सर्वेंट है, तो आपके पास right of private defence आपका उस टाइम पर लूज नहीं होता। एक्सप्लेनेशन 2 सेम बात कह रहा है, पर इसमें कह रहा है कि अगर right of private defence तब भी होगा आपके पास जब डायरेक्शन दी है पब्लिक सर्वेंट ने किसी को, मान लीजिए मतलब पुलिस ऑफिसर उसने किसी और पर्सन को डायरेक्शन दे दी कि तू जाके अरेस्ट करके आ, तो अनलेस is knows और रीज़न टू बिलीव, तो डायरेक्शन किसी और को दे दी है यहाँ पर, तो उस डायरेक्शन के बारे में अगर सामने जो पर्सन है उसको नॉलेज नहीं है या फिर रीज़न टू बिलीव नहीं है, तब भी उसका right of private defence वहाँ पर लूज नहीं होगा। That the person doing the act is acting under such direction, मतलब कि आप खड़े हैं, आपको सामने कोई पर्सन आ रहा है एंड आपको कहता है कि चलो मेरे साथ अरेस्ट कर रहा हूँ मैं तुमको, एंड वो जो पर्सन है उसको आ, किसी पब्लिक सर्वेंट ने ऑथराइज कर रखा है आपको अरेस्ट करने के लिए, पर आपको वहाँ पर पता ही नहीं है, आपको नॉलेज ही नहीं है, फिर रीज़न टू बिलीव ही नहीं है कि इस पर्सन को सामने पब्लिक सर्वेंट ने ऑथराइज कर रखा है, डायरेक्शन दे रखी है, तो आपके पास वहाँ पे प्राइवेट डिफेंस होगा।
आपका डिप्राइव नहीं होगा right of private defence और unless such person state the authority under which he act. And जब तक सामने वाला पर्सन आपको ये नहीं बताए कि उसको किसने ऑथराइज करा है, किसने डायरेक्शन दी है, और if he has authority in writing unless he produce such authority. सामने वाले पर्सन के पास अथॉरिटी तो है, उसको रिटर्न में दे रखा है, उसके पास मान लीजिए वारंट है या फिर कोई और डॉक्यूमेंट है, एंड अगर आप डिमांड करते हैं तो वो प्रोड्यूस ही नहीं करता, वो दिखाता ही नहीं आपको वो वारंट या फिर आपको वो डॉक्यूमेंट जो है। तो उन केसेस में आपके पास right of private defence आपका डिप्राइव नहीं होगा, आपके पास right of private defence जो है रहेगा। तो सेक्शन 99 में हम सिंप्लीफाई करके मैं लिखता हूँ, हमने तीन पॉइंट्स के बारे में मेजर बात करी है। पहला है एक्ट्स ऑफ पब्लिक सर्वेंट। इसमें हमने देखा जनरल जो रूल है कि आपके पास किसी भी पर्सन के पास right of private defence नहीं होता against the act of public servant और against the direction of public servant. Public servant के अगेंस्ट भी प्राइवेट डिफेंस नहीं होता और उनकी डायरेक्शन के अगेंस्ट भी प्राइवेट डिफेंस नहीं होता हमारे पास। पर इस जनरल रूल की दो एक्सेप्शन है। कहा कि जब जो सामने जो पब्लिक सर्वेंट है उसकी डायरेक्शन पे जो पर्सन एक्ट कर रहा है उनके एक्ट से ये लग रहा है कि, अ, डेथ कोज हो जाएगी या फिर ग्रीवियस हर्ट कोज हो जाएगा। एंड दूसरा एक्सेप्शन है एक्सप्लेनेशन 1 एंड 2 में दिया हुआ है कि जहाँ पर, अ, नॉलेज नहीं है या फिर रीजन टू बिलीव नहीं है कि सामने जो पर्सन है वो पब्लिक सर्वेंट है या फिर वो पर्सन है जो उसकी डायरेक्शन पे वर्क कर रहा है। तो ये तो हो गया एक्ट ऑफ, अ, पब्लिक सर्वेंट। दूसरा है कि time to have recourse to authorities, कि जब किसी के पास टाइम है कि वो अथॉरिटीज़ के पास जा सकता है तब भी प्राइवेट डिफेंस का राइट उसके पास मौजूद नहीं होता। तीसरा पॉइंट हमने करा कि right do does not extend to causing more harm than necessary. जितना हार्म पहुंचाना है उससे ज़्यादा हार्म नहीं पहुंचा सकता कोई भी पर्सन प्राइवेट डिफेंस को एक्सरसाइज करते हुए। इससे रिलेटेड कुछ केस हैं। पहला है Mahinder Pal Jolly versus state of Punjab. इसमें क्या था, डिस्प्यूट हो गया, लड़ाई होगी वर्कर्स और मैनेजमेंट, जो फैक्ट्री का मैनेजमेंट है और उनके वर्कर्स के बीच में लड़ाई होगी। वर्कर्स ने क्या करा, अ, ईंट के टुकड़े उठा के फैक्ट्री पे फेंक दिए। तो वो जो ऑनर है फैक्ट्री का बाहर आया एंड उसने गोली चला के वहाँ पे एक वर्कर को मार दिया। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऑनर ऑनर ने, उस फैक्ट्री के ऑनर ने अपना right of private defence का जो राइट है वो एक्सीड कर दिया। इतना हार्म पहुंचाना नेसेसरी नहीं था, मतलब जितना हार्म नेसेसरी था उससे ज़्यादा हार्म पहुंचा दिया उस, अ, फैक्ट्री के मालिक ने, तो उस ऑनर को वहाँ पर सजा मिली। दूसरा केस है Rafiq versus state of Maharashtra, 1979 supreme court की जजमेंट है। इस केस में एक पर्सन ने दूसरे को स्टिक से मारा एंड दूसरे ने क्या करा, उसको चाकू मार दिया उसके, अ, छाती पर, उसके दिल पर। तो यहाँ पर कहा गया कि जो अक्यूज है उसने right of private defence का जो राइट है वो एक्सीड कर दिया, जितना हार्म पहुंचाना नेसेसरी था उससे ज़्यादा पहुंचा दिया, तो वहाँ पे उसको पनिश किया गया। आ-, आगे है सेक्शन 100। सेक्शन 100 की हेडिंग है when the right of private defence of the body extend to causing death. मतलब बॉडी को बचाते हुए, खुद की बॉडी को बचाते हुए या फिर किसी और की बॉडी को बचाते हुए आप सामने वाले को कब मार सकते हैं जान से, आप सामने वाले की डेथ कब कोज कर सकते हैं right of private defence में। तो ये कह रहा है कि right of private defence of the body extend कहाँ कब एक्सटेंड होता है, सेक्शन 99 में जो रिस्ट्रिक्शन दिए गए हैं उनको ध्यान में रखते हुए to the voluntary causing of death प्राइवेट डिफेंस के चलते हम सामने वाले पर्सन की डेथ कोज कर सकते हैं या फिर उसको अदर हार्म पहुंचा सकते हैं एसेलेंट को। एसेलेंट मतलब कि अटैकर को, वो जो सामने जो एसेलेंट है अगर इन सात में से कोई ऑफेंस करता है, क्या क्या है? First, such an assault as may reasonably cause the apprehension that death will otherwise be the consequences. और यहाँ पर असॉल्ट का मतलब पहले समझ लीजिए। असॉल्ट जो है सेक्शन 351 IPC में दिया हुआ है। असॉल्ट का मतलब वहाँ पर बता रखा है कोई गेस्चर या फिर प्रिपरेशन, कोई इशारा करना या फिर कोई प्रिपरेशन करना। इन सिंपल असॉल्ट का मतलब होता है कोई एक्शन करना जिससे ये लगे कि सामने वाला वो ऑफेंस कर ही देगा, वो एक्ट कर ही देगा। तो फर्स्ट, जब सामने जो पर्सन है वो असॉल्ट करे, ऐसा एक्शन करे जिससे रीजनेबल एप्रीहेंशन कोज हो जाए, रीजनेबल डर पैदा हो जाए कि वो डेथ कॉज कर देगा, कि वो मार ही देगा अब हमको। मतलब सामने जो है पर्सन पिस्टल ऐसा निकाल के खड़ा हो जाए जिससे ये लगे कि अब तो ये मुझे फायर कर ही देगा, तब भी उस, तब उसकी डेथ कॉज की जा सकती है। सेकेंडली, जब सामने वाला पर्सन जो है ऐसा डर पैदा कर दे कि ऐसा लगे कि ग्रीवियस हर्ट कॉज कर देगा, ये कि गंभीर चोट पहुंचा देगा, तब भी उसको है मारा जा सकता है, डेथ कॉज की जा सकती है। Thirdly, an assault with the intention of committing rape, सामने वाले की इंटेंशन ये है कि वो रेप कर दे एंड सामने वाला कुछ ऐसा काम कर रहा है, कोई ऐसा प्रिपरेशन, कोई ऐसा गेस्चर कर रहा है, कोई ऐसा एक्शन कर रहा है जिससे वो लग रहा है कि वो रेप कर देगा, तब भी उसकी डेथ कॉज की जा सकती है। या फिर वो सामने जो पर्सन है वो अननेचुरल लस्ट ग्रेटिफाई करे, तब भी उसकी डेथ कॉज की जा सकती है। फिफ्थली, जब जो है जो सामने पर्सन है वो असॉल्ट करे इस इंटेंशन से कि किडनैपिंग या फिर एबडक्टिंग की जा सके, मतलब सामने ऐसा लग रहा है कि जो सामने पर्सन है वो किडनैप कर लेगा या फिर अबडक्ट कर लेगा, तब भी उसकी डेथ, तब भी उसको मारा जा सकता है जान से। सिक्स्थली, कोई एक्शन ऐसा करे, कोई असॉल्ट ऐसा करे जिससे ये लगे कि रॉन्गफुल कन्फाइन कर देगा वो। रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट मतलब कि बंदी बना लेगा, वो किसी कमरे में कैद कर देगा, किसी जगह कैद कर देगा, एंड ऐसे सर्कमस्टांस में वो रॉन्गफुल कन्फाइन करे जिससे ये लगे कि पब्लिक अथॉरिटी के पास जाना इम्पॉसिबल हो जाएगा। मतलब मान लीजिए आपको कोई पर्सन ऐसे लेके जाके एक बंद कमरे में कैद कर दे और आपको लगे आप कहीं वहाँ से बाहर ही नहीं निकल पाएंगे, आप अथॉरिटीज़ के पास पहुँच ही नहीं पाएंगे, उस केस में भी आप सामने वाले की डेथ कॉज कर सकते हैं। सेवन्थली, 2013 में अमेंडमेंट आया था, वहाँ पर ये सेवन्थ जो है क्लॉज डाला गया कि ऐसे लग रहा है कि सामने वाला पर्सन जो है एसिड फेंक देगा या फिर अटेम्प्ट कर रहा है वो एसिड फेंकने का, तब भी जो है वहाँ पर उस पर्सन की डेथ कॉज की जा सकती है। तो इस सेवन जो है, इन सेवन सिचुएशंस में सामने वाले पर्सन की डेथ कॉज की जा सकती है। ये एक बा-, बात ध्यान रखिए कि ये जो डेथ सामने वाले की की जा सकती है वो वो पर्सन भी कर सकता है जिसको ये सब डर है, मतलब जिसके साथ ये सब कुछ हो रहा है वो भी डेथ कॉज कर सकता है एंड दूसरा पर्सन भी डेथ कॉज कर सकता है उसकी। क्योंकि हमने 97 में पढ़ा था कि बॉडी का जो प्राइवेट डिफेंस का राइट है वो आ, हमारा खुद का भी होता है, दूसरे को भी हम बचा सकते हैं। इसका मतलब है कि अगर आपको सामने ऐसा लग रहा है कि सामने जो पर्सन है वो लड़की पे एसिड फेंक देगा, आप उसको जान से भी मार सकते हैं। और या फिर आपको लग रहा है आपके साइड में आपका दोस्त है, कुछ लोग आके उस पर बंदूक तान देते हैं, तब भी आप उन सब लोगों की डेथ कॉज कर सकते हैं, उनको मार सकते हैं। अगर वहाँ पर सिचुएशन ऐसी बन रही है या फिर आपको लग रहा है कि अगर आपने उन सबको नहीं मारा तो वो आपके दोस्त को मार देंगे, तब उसको डिफेंड करते हुए आप उन सब की जान ले सकते हैं। तो खुद को भी बचाव, खुद का भी बचाव कर सकते हैं, डेथ कॉज कर सकते हैं खुद के बचाव में भी, और किसी और पर्सन को बचाने के लिए भी आप इन सेवन सर्कमस्टांसेस में डेथ कॉज कर सकते हैं। एक केस है यहाँ पर Balbir Singh versus state of Punjab, वहाँ पर ये चार जो ये सेक्शन 100 है इसके चार एसेंशियल्स बताए गए कि ये चारों चीज़ें प्रेजेंट होनी ज़रूरी है अगर सेक्शन 100 को अप्लाई करना है। इसमें फोर पॉइंट्स क्या आते हैं कि पहला, accused must be free from fault. Accused जो है उसकी बिल्कुल शुरू से कोई गलती नहीं होनी चाहिए। There must be present an impending peril, मतलब एक जो जो इम्पीडिंग मतलब कि जो कि एकदम से होने वाला हो, पेरल मतलब कि डेंजर, एकदम से जो है खतरा हो हमारे सामने, हमारी लाइफ को लेकर या फिर बॉडी के हार्म को लेकर। तीसरा, there must be no safe और रीजनेबल मोड ऑफ एस्केप, वहाँ से भागने का कोई रास्ता ना हो। एंड चौथा, वहाँ पर बिल्कुल ज़रूरी हो कि सामने वाले पर्सन की जो लाइफ लेनी बिल्कुल ज़रूरी हो। तो ये चार एसेंशियल पॉइंट्स हैं जो कि Balbir Singh versus state of Punjab में बताए गए थे। अगर ये चारों हैं तो आपको सेक्शन 100 का डिफेंस मिलेगा। बेशक आप सामने वाले पर्सन की डेथ भी कॉज कर दे, सामने वाले पर्सन को जान से ही मार दे, अगर ये सेवन जो पॉइंट्स हैं वो प्रेजेंट हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ और आती है कि रीजनेबल एप्रीहेंशन क्या होता है। रीजनेबल मतलब कि उचित, एप्रीहेंशन मतलब कि डर, जो उचित डर पैदा करे। इसमें फर्स्ट और सेकंड क्लोज में सेक्शन 100 के लिख रखा है कि कि ऐसा एक्ट जो रीजनेबल एप्रीहेंशन कॉज करे डेथ का या फिर ग्रीवियस हर्ट का, तो दोनों केस में सामने वाले पर्सन की जान ली जा सकती है। इससे रिलेटेड एक केस है जहाँ पर रीजनेबल एप्रीहेंशन की बात हुई है। ये केस है अमजद खान वर्सेस स्टेट का। इसमें क्या है, कुछ सिंधीज और लोकल मुस्लिम के बीच में रॉयट हो जाते हैं, दंगे हो जाते हैं। तो जो सिंधीज की जो मॉब है, जो जो सिंधीज की भीड़ होती है, वो एक घर में घुस जाती है, घर में घुस के उस घर को लूट लेती है। उस घर में एक्यूज़ होता है, उसके बीवी और बच्चे होते हैं, वो जाके एक कमरे में छुप जाते हैं। एंड जो सामने भीड़ है वो उस कमरे को तोड़ने, उस कमरे का दरवाज़ा तोड़ने के लिए लाठियों से मार रही होती है। तो वहाँ पर जो अक्यूज़ है अमजद खान, वो वहाँ पर दो शॉट फायर कर देता है। उसके पास पिस्टल होती है, वहाँ दो शॉट पिस्टल के फायर कर देता है, जिसकी वजह से जो भीड़ है उसमें से एक इंसान की डेथ हो जाती है। सुप्रीम कोर्ट कहता है कि यहाँ पर रीजनेबल एप्रीहेंशन था, रीजनेबल डर था, एंड जो अक्यूज़ ने पिस्टल फायर करी है वो अपने right of private defence में वहाँ पर करी है, एंड उसकी कोई सज़ा नहीं हुई वहाँ पर। तो ये हमारा सेक्शन 100 हुआ। सेक्शन 101 पर आते हैं। ये सेक्शन 101 कह रहा है when such right extend to causing any harm other than death. इसका बेरेट कह रहा है if the offence be not of the any description enumerated in the last preceding section. इसका बेरेक्ट कह रहा है कि अगर कोई ऑफेंस जो सामने जो पर्सन जो ऑफेंस कर रहा है वो ऐसा नहीं है जो कि लास्ट प्रीसीडिंग सेक्शन जो कि सेक्शन 100 में बताया हुआ है, मतलब वो जो सातों पॉइंट्स बताए गए थे उसमें से कोई ऑफेंस नहीं कर रहा सामने वाला पर्सन, तो उस केस में right of private defence does not extend to the voluntary causing of death. तो उन केसेस में जो सात पॉइंट बताए गए हैं उनको छोड़कर अगर कोई सामने पर्सन जो है कोई एक्ट कर रहा है, कोई ऑफेंस कर रहा है, तो उस केस में सामने वाले पर्सन की डेथ कॉज नहीं की जा सकती, सामने वाले पर्सन को जान से नहीं मारा जा सकता। बट डज एक्सटेंड, पर कहाँ तक एक्सटेंड होता है सेक्शन 99 को ध्यान में रखते हुए कहाँ तक एक्सटेंड होता है, voluntary causing to the assailant of any harm, जो सामने अटैकर है उसको कोई और हार्म हम पहुँचा सकते हैं अदर देन डेथ। मतलब जो सेक्शन 100 में पॉइंट बताए गए हैं कि सामने वाला डेथ कॉज करने की कोशिश कर रहा है, सामने वाला ग्रीवियस हर्ट करने की कोशिश कर रहा है, सामने वाला रेप करने की कोशिश कर रहा है, उन सातों पॉइंट्स को छोड़कर अगर सामने वाला कोई एक्ट करने की कोशिश कर रहा है तो हम उसकी डेथ कॉज नहीं कर सकते, पर और कोई हार्म उसको पहुंचा सकते हैं डेथ के अलावा। आगे है सेक्शन 102, वो जो कि बात कर रहा है commencement and continuance of right of private defence of the body के बारे में। ये सेक्शन कह रहा है कि हमारा जो right of private defence of body है वो कब कमेंट्स होता है, कब उसकी शुरुआत होती है एंड कब तक वो कंटिन्यू रहता है, कब तक वो, अ, चलता रहता है, कब तक हमारे पास वो राइट रहता है। ये कह रहा है कि right of private defence of the body commence as soon as a reasonable apprehension of the danger of the body arises, कि हमारा पास right of private defence of the body कब शुरू होता है, जब हमारे पास रीजनेबल अप्रीहेंशन हो जाता है, उचित हमको डर लगने लगता है, हमारे पास उचित, अ, खतरे का डर होता है कि हाँ अब खतरा आ चुका है हमारी बॉडी पर, फ्रॉम एन अटेम्प्ट और threat to commit the offence. And वो जो खतरे का डर है वो बेशक अटेम्प्ट से आया हो या फिर threat to commit the offence से आया हो, कि सामने वाले ने कोई अटेम्प्ट किया हो कोई ऑफेंस करने का या फिर हमको धमकी दी हो कि मैं ऐसा ऑफेंस कर दूंगा, दोनों ही केसेस से हमको जो डर है पैदा हो सकता है हमारी बॉडी, अ, से रिलेटेड। दोनों ही केस में हमारे पास जो right of private defence of body हमारा कमेंस शुरू हो जाता है एंड कब तक वो कंटिन्यू रहता है, as long as such apprehension of danger to the body continue, जब तक हमारे पास वो, अ, डर रहता है, हमारे पास वो जो खतरे का डर हमारी बॉडी पे रहता है, तब तक वो कंटिन्यू हमारे पास right of private defence हमारा रहता है। इससे रिलेटेड एक इलस्ट्रेशन देखते हैं। ए जो है बी के सामने खड़ा होता है एंड ए जो है बी को धमकी देता है, थ्रेट देता है कि मैं तुमको डंडे से मारूंगा। अब बी को यहाँ पर धमकी मिल चुकी है, बी का यहाँ पर right of private defence जो है कमेंस हो गया। जैसे ही ए से उसको थ्रेट मिला, जैसे ही ए से उसको धमकी मिली, वैसे ही बी का जो right of private defence है वो कमेंस हो जाएगा। अब यहाँ पर ए जो है वहाँ पर, वहाँ से 5 मिनट में चला जाता है, तो वहाँ पर बी का जो यहाँ पर right of private defence है वो ख़त्म हो गया। जब तक ए वहाँ पर पाँच मिनट, मा-, पाँच मिनट तक खड़ा था, तब तक बी के पास वो right of private defence उसका कंटिन्यू था। अब अगर यहाँ पे ए जो है वहाँ से चला जाता है तो बी का right of private defence वहाँ पर ख़त्म हो जाता है। यही जो है सेक्शन 102 कह रहा है। ख़त्म हो जाता है का मतलब अब बी जो है ए से अगर, अ, बाद में मिलता है तो बी जो है उसको ए को वहाँ पे मार नहीं सकता इस चीज़ को लेकर कि मेरे पास तो right of private defence है, तुमने मेरे को डंडा दिखाया था ये आज से एक दिन पहले, ऐसा नहीं हो सकता। बी जो है पुलिस स्टेशन में जाके एफ आई आर तो करवा सकता है, पर वहाँ पर वो बाद में एक दो दिन बाद वो ए से मिले तब उसको वो right of private defence के चल-, चलते वो उसको मार नहीं सकता ए को, क्योंकि उसका right of private defence वहाँ पर ख़त्म हो गया जैसे ही उसका डर ख़त्म हुआ।
जो ए से उसको मिल रहा था। ये हमारा section 102 आते हैं section 103 पर, when the right of private defence of the property extend to causing death. तो हमने section 100 में क्या पढ़ा था? हमने section 100 में पढ़ा था कि हमारा right of private defence of body के बारे में पढ़ा था कि हमारी बॉडी को बचाने के लिए हम सामने वाले की कब कब डेथ कॉज कर सकते हैं, हम सामने वाले को कब जान, जान से मार सकते हैं। ये section 103 बात करता है कि हम प्रॉपर्टी को बचाने के लिए कब सामने वाले को जान से मार सकते हैं। एंड यहाँ पर भी वही सेम रूल अप्लाई होगा कि हम अपनी प्रॉपर्टी को बचाने के लिए भी किसी पर्सन की डेथ कॉज कर सकते हैं एंड किसी और की प्रॉपर्टी को बचाने के लिए भी हम जो रॉन्ग डूअर है, जो ऑफेंस कर रहा है, उसकी डेथ कॉज कर सकते हैं। The right of private defence of the property extend to the voluntary causing of death और any other harm to the wrong doer. तो हमारा right of private defence है प्रॉपर्टी का, प्रॉपर्टी से रिलेटेड हमारे पास जो right of private defence है वो सामने वाले को हम जान से कब मार सकते हैं, फिर कोई और हार्म कब पहुंचा सकते हैं रॉन्ग डूअर को जो कि गलत काम कर रहा है। ये जो चार जो केसेस बताए गए हैं, ये चार ऑफेंसेस बताए गए हैं, इन चारों ऑफेंसेस में हम सामने वाले को जान से मार सकते हैं अगर हमारी प्रॉपर्टी पे कोई खतरा आता है तो। कौन कौन से जो ऑफेंसेस है सामने जो पर्सन करे तब हम उसकी डेथ कॉज कर सकते हैं। फर्स्ट जो है रॉबरी। रॉबरी section 390 IPC में डिफाइंड है। इन जनरल मैं बताऊं तो रॉबरी होता है कि जब सामने वाला हमको डरा के, हमको डर, हमको डेथ की धमकी दे के, हमको, अ, कोई और चोट की धमकी दे के, कोई हर्ट की धमकी दे के हमसे सामान ले लेता है, हमसे एक्सटॉर्शन कर लेता है, हमारा जो सामान चोरी कर लेता है। तो रॉबरी अगर कोई पर्सन कर रहा है उसको सामने वाले को हम जान से मार सकते हैं। Secondly house breaking by night, section 445 में हाउस ब्रेकिंग है एंड section 446 IPC में हाउस ब्रेकिंग बाय नाइट है। तो section 445 में छः तरीके बताए गए हैं, सिक्स वेज बताए गए हैं एंड उन सिक्स वेज, उन छः तरीकों से हमारे घर में कोई घुस रहा है तो उसको हाउस ब्रेकिंग माना जाएगा। उनमें से कुछ हैं कि ताला तोड़ के कोई घुस रहा है या फिर दीवार कूद के हमारे घर में घुस रहा है तो उसको हाउस ब्रेकिंग बोला जाता है। एंड वो जो छः तरीके हैं उनमें से किसी भी एक तरीके से हमारे घर में कोई हाउस ब्रेकिंग कर रहा है सनसेट के बाद और सनराइज से पहले, तो वो हाउस ब्रेकिंग बाय नाइट बोला जाएगा। एंड उस केस में हम सामने जो पर्सन घुसा है हमारे हाउस में, हाउस ब्रेकिंग जिसने की है, उसकी हम डेथ कॉज कर सकते हैं, हम उसको जान से मार सकते हैं। Thirdly mischief by fire. Mischief होता है डिस्ट्रक्शन, मतलब कोई नुकसान पहुंचाना किसी की प्रॉपर्टी को। अगर फायर के जरिए, आग के जरिए किसी बिल्डिंग पर, टेंट पर या फिर वेसल पर कोई डिस्ट्रक्शन कर रहा है या फिर उस चीज़ पर जहाँ पर जो कि ह्यूमन ड्वेलिंग के पर्पस के लिए यूज़ हो रही है, मतलब जहाँ इंसान रहते हैं, तो वहाँ पर कोई डिस्ट्रक्शन कर रहा है, कोई नुकसान पहुँचा रहा है आग के जरिए, तो उस केस में भी जब सामने जो, जो ये पर्सन ये एक्ट कर रहा है, जो ये ऑफेंस कर रहा है, उसकी डेथ कॉज की जा सकती है। Mischief 425 and mischief by fire 436 में डिफाइन है। तो इन तीनों ऑफेंस में सामने वाले की डेथ कॉज की जा सकती है। And fourthly थेफ्ट, मिसचीफ और हाउस ट्रेसपास, कोई चोरी कर रहा है, कोई डिस्ट्रक्शन पहुंचा रहा है, कोई मिसचीफ कर रहा है हमारी प्रॉपर्टी को, या फिर हाउस ट्रेसपास कर रहा है, मान लीजिए हमारे घर में घुस रहा है हमारी बिना परमिशन के, उस केस में भी सामने वाले की डेथ कॉज की जा सकती है, पर under such circumstances as may be reasonably cause the apprehension that death और grievous hurt be the consequences. तो चोरी करते हुए, मिसचीफ करते हुए या फिर हाउस ट्रेसपास करते हुए अगर वो सामने वाला पर्सन कोई ऐसा एक्ट कर रहा है जिससे, अ, ख-, ये डर हो रहा है कि वो सामने जो पर्सन है वो हमको मार देगा या फिर हम, हमको गंभीर चोट पहुंचा देगा, तो उस केस में भी हम सामने वाले पर्सन की डेथ कॉज कर सकते हैं, हम उसको जान से मार सकते हैं। तो ये हमने देखा कि robbery, house breaking by night और mischief by fire, in cases में तो ऐसा ज़रूरी नहीं, ज़रूरी नहीं है कि सामने से हमको, अ, खतरा हो रहा हो कि हमारी डेथ कॉज हो जाएगी, पर थेफ्ट, मिसचीफ और हाउस ट्रेसपास के केस में ये खतरा होना, ये अप्रीहेंशन होना ज़रूरी है, ये डर होना ज़रूरी है कि ये हमको ही मार देगा, हमको ही, अ, गंभीर चोट पहुंचा देगा, तब उस केस में हम सामने वाले की डेथ कॉज कर सकते हैं। सेक्शन 103 हुआ। सेक्शन 104 क्या कहता है? सेक्शन 104 101 से बिल्कुल सिमिलर है। ये कह रहा है when such right extend to the causing of any harm than death. ये सेक्शन 104 ये कह रहा है कि जो पीछे ऑफेंस बताए गए हैं, जो ये फोर्थ पॉइंट में जो ऑफेंस बताए गए हैं, उनकी कमिटिंग या फिर उनका अटेम्प्ट जो कि थेफ्ट, मिसचीफ या फिर क्रिमिनल ट्रेसपास है, वो ऐसा डिस्क्रिप्शन का नहीं है जो कि लास्ट प्रीसीडिंग सेक्शन में बताए गए हैं। मतलब कि ऐसा डिस्क्रिप्शन का मतलब कि जो चोरी है या फिर मिसचीफ है या फिर जो हाउस ट्रेसपास है, वहाँ पर ये था कि, ए, थेफ्ट, मिसचीफ और हाउस ट्रेसपास से ऐसा डर होना चाहिए कि इसको करते हुए सामने जो पर्सन है वो डेथ या फिर गंभीर चोट पहुंचा देगा। तो वो ऐसा नहीं है। कोई चोरी तो कर रहा है, कोई मिसचीफ तो कर रहा है, कोई हाउस ट्रेसपास तो कर रहा है, पर वो ऐसा डर पैदा नहीं कर रहा कि जिससे लग रहा है कि वो हमारी डेथ कोज कर देगा या फिर ग्रीवियस हर्ट कोज कर देगा। तो that right does not extend to the voluntary causing of death. तो वहाँ पर वो जो राइट है हमारे पास है प्राइवेट डिफेंस का, वो हम सामने वाले पर्सन को वहाँ पर जान से नहीं मार सकते, पर कहाँ तक हम उसको हार्म पहुँचा सकते हैं, कहाँ तक वो एक्सटेंड होता है, बट डज एक्सटेंड, section 99 को ध्यान में रखते हुए कहाँ तक वो एक्सटेंड होता है to the voluntary causing to the wrong doer any harm. हम रॉन्ग डूअर को और कोई हार्म पहुँचा सकते हैं, हम जो सामने जो पर्सन है वो जो ऑफेंस कर रहा है उसको हम और कोई हार्म पहुंचा सकते हैं, पर वो डेथ नहीं होना चाहिए, उसको जान से नहीं मार सकते, और कोई हार्म हम पहुंचा सकते हैं रॉन्ग डूअर को। आगे है सेक्शन 105 जो कि बात करता है commencement and continuance of right of private defence of property के बारे में। 102 के बिल्कुल सिमिलर है। पहले जो है right of private defence of body के बारे में बात चल रही थी, अब प्रॉपर्टी के बारे में बात चल रही है। तो ये सेक्शन कह रहा है कि जो प्रॉपर्टी से related right of private defence है वो कब कमेंस होता है, कब शुरू होता है, जब हमारे पास जो है प्रॉपर्टी पर रीजनेबल एप्रीहेंशन ऑफ डेंजर आ जाए, रीजनेबल डर आ जाए जब प्रॉपर्टी पर, तब तो right of private, private defence of property हमारा शुरू हो जाता है, कमेंस हो जाता है। जब हमारी प्रॉपर्टी को खतरा है तब हमारा right of private defence of property शुरू हो जाएगा। एंड कब तक वो कंटिन्यू रहता है वो अलग-अलग केसेस हैं, ये चार, वो चारों अलग-अलग ऑफेंस से रिलेटेड अलग-अलग कंटिन्यूएंस है कि थेफ्ट से रिलेटेड कब तक वो कंटिन्यू रहता है, till the offender has effected retreat with the property, जब तक वो ऑफेंडर वहाँ से उस प्रॉपर्टी को लेकर भाग नहीं जाता। रिट्रीट का मतलब होता है तू मूव बैकवर्ड, किसी सेफ प्लेस पर चले जाना। तो वो जो जब वो ऑफेंडर है किसी सेफ प्लेस पर वहाँ से भाग जाएगा प्रॉपर्टी को लेकर, तब right of private defence हमारा ख़त्म हो जाएगा। और either assistance of public authorities obtain, and जब पब्लिक अथॉरिटी की हमारा, हमने असिस्टेंट, हमने हेल्प ले ली, तब थेफ्ट में हमारा right of private defence of property वहाँ पर एंड हो जाएगा। और प्रॉपर्टी हैज़ बीन रिकवर्ड, और जब हमारी प्रॉपर्टी रिकवर हो गई तब भी हमारा right of private defence वहीं तक रहेगा एंड उसके बाद वो ख़त्म हो जाएगा, वहीं तक वो कंटिन्यू रहेगा थेफ्ट में इन तीनों केसेस में, एंड उसके बाद वो ख़त्म हो जाएगा। आगे जो है right of private defence of property against robbery, तो रॉबरी के केस में हमारे पास right of private defence of property हमारे पास कब तक रहता है, दो, दो पॉइंट्स बताए गए हैं, as long as the offender causes और attempt to cause to any person death और हर्ट और रॉन्गफुल रिस्ट्रेन। किसी पर्सन को डेथ, हर्ट या फिर रॉन्गफुल रिस्ट्रेन अटेम्प्ट करता है या फिर कॉज करता है, तो जब तक वो अटेम्प्ट कर रहा है ये तीन चीज़ करने की, या फिर जब तक वो, अ, कॉज कर रहा है तब तक वो कंटिन्यू रहेगा right of private defence हमारे पास। और as long as fear of instant, या फिर वो, अ, जो डर है इंस्टेंट डेथ का कि वो डर पहुंचा रहा है, या फिर इंस्टेंट हर्ट का, या फिर इंस-, अ, इंस्टेंट पर्सनल रिस्ट्रेन का, जब तक वो डर वो कंटिन्यू रखता है तब तक हमारे पास right of private defence continue रहता है। आगे right of private defence of property against criminal, criminal trespass के अगेंस्ट या फिर मिसचीफ के अगेंस्ट हमारे पास कब वो कंटिन्यू रहता है राइट हमारा, जब तक जो ऑफेंडर जो है, जो सामने जो ऑफेंडर है वो, अ, क्रिमिनल ट्रेसपास करता रहता है या फिर मिसचीफ करता रहता है। क्रिमिनल ट्रेसपास हमारे घर में मान लीजिए ऑफेंडर घुस आया, ठीक है, हमा-, अब जब तक वो हमारे घर से बाहर नहीं निकल जाता हमारे पास अपना right of private defence of property continue रहेगा। मिसचीफ, अगर हमारी प्रॉपर्टी को कोई ईंट मार रहा है, कोई डिस्ट्रक्शन, कोई किसी तरीके का हमारा बाइक है उस पर लाठी मार रहा है, डंडे मार रहा है, वो तोड़ रहा है, तो जब तक वो वहाँ से भाग नहीं जाता, तब जब तक वो सामने ऑफेंडर मिसचीफ कर रहा है तब तक हमारे पास right of private defence हमारे मिसचीफ का रहेगा। आगे right of private defence of property against house breaking by night, कोई हमारे घर में रात को घुस आया है, सनसेट के बाद या फिर सनराइज से पहले घुस आया है, तो जब तक वो हमारे घर में रहेगा तब तक वो हमारे पास right of private defence हमारा पास रहेगा हाउस ब्रेकिंग के अगेंस्ट, एंड जब वो हमारे घर से चला जाएगा हमारा जो right of private defence है वो खत्म हो जाएगा। तो ये section 105 हुआ। section 106 जो है वो देखते हैं, जो कि बात कर रहा है right of private defence against deadly assault when there is risk of harm to an innocent persons. ये जो section 106 है ये किस केस के बारे में बात कर रहा है, ये कह रहा है कि if in the exercise of right of private defence, मतलब कोई पर्सन जो है अगर right of private defence का एक्सरसाइज कर रहा है, यूज़ कर रहा है अगेंस्ट एन असॉल्ट, मतलब जो, अ, मान लीजिए उस पर्सन के चारों तरफ बहुत सारी भीड़ खड़ी है, 20 लोग खड़े हैं, ठीक है, और वो जो है 20 लोग उसको ये डर पहुंचा रहे हैं, ये डर कॉज कर रहे हैं कि वो 20 लोग उसको मार देंगे जान से। एंड वो जो पर्सन खड़ा है बीच में, वो जो डिफेंडर खड़ा है, he can not effectually exercise that right without risk of harm to an innocent person. तो वो अपने राइट का, जो उसका right of private defence है, वो उसका यूज़ नहीं कर सकता बिना साम-, से, सामने जो इनोसेंट पर्सन है उसको हार्म पहुंचाए, बिना उसको इनोसेंट पर्सन को हार्म पहुंचाए वो अपना राइट यूज़ नहीं कर सकता। मतलब अगर अपना राइट यूज़ करेगा तो इनोसेंट पर्सन को हार्म पहुंचेगा। तो his right of private defence extend to the running of that risk, तो वो उस रिस्क तक भी वो उसका right of private defence extend होता है। इसका इलस्ट्रेशन है, ए पर एक भीड़ अटैक कर देती है एंड वो भीड़ ए को मारने की कोशिश करती है। अब वो जो ए है वो अपना right of private defence use नहीं कर सकता विदाउट फायरिंग दी मॉब। मतलब उसको अपने राइट यूज़ करने के लिए, अपना right of private defence use करने के लिए सामने जो भीड़ है उस पर, अ, गोली चलानी पड़ेगी। और वो जो है वो गोली अगर चलाएगा तो यंग चिल्ड्रन, वहाँ पर जो बच्चे हैं उस भीड़ के साथ, उन पर भी फायर हो सकता है। वहाँ पर वो रिस्क है कि उन बच्चों पर भी गोली चल सकती है। तो A commit no offence if by so firing he harms any of the children. अगर वहाँ पर ए ने वहाँ पर गोली चला दी उस, उस भीड़ पर, उस मॉब पर, तो अगर बच्चे को भी किसी को गोली लग गई तो उसका वहाँ पर कोई भी ऑफेंस नहीं होगा। बेशक वहाँ पर इनोसेंट पर्सन को वहाँ पर उस बच्चे को गोली लगी है, पर अपना राइट यूज़ करते हुए वो वहाँ तक भी पहुँच सकता है एंड अपने राइट का यूज़ कर सकता है। सो ये हमारा section 96 से लेकर 106 तक कंप्लीट हुआ। होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए law by Vansh Batra YouTube channel को और भी लॉ टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। And don't forget to press the bell icon. Bell icon click करेंगे तो, अ, लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। एंड IPC की वीडियोस जो हैं इसकी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी, जो प्लेलिस्ट का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। So that was it for today. Have a nice day.